Good morning children. बच्चों, हमारा ग्रेटर देन का टॉपिक चल रहा है और बच्चों अभी हम इनकी ही प्रैक्टिस करेंगे। तो बेटा ये सेम ऐसे ही हैं जैसे हमने ग्रेटर नंबर की प्रैक्टिस की थी, बट इनमें डिफरेंस इतना है कि जैसे हम ग्रेटर नंबर में ग्रेटर नंबर पर टिक करते थे या सर्कल करते थे, अब हमें ये ग्रेटर देन का साइन लगाना है। और बच्चों साइन मैंने आपको कल भी बताया था कि ग्रेटर देन का साइन कैसा होता है। ये देखो बच्चों, ये ग्रेटर देन का साइन है और इस साइन को आपको अच्छे से पहचानना है। और बच्चों ये साइन सेम क्रोकोडाइल के फेस जैसा दिखता है और जिस साइड मोर ऑब्जेक्ट्स होंगे, ग्रेटर नंबर होंगे, उसी साइड इसका माउथ ओपन होगा, उसी साइड ये ग्रेटर देन का साइन लगेगा। ओके, जैसे बच्चों इस वर्कशीट में देखिए जो अभी आपको मेरी साइड में दिखाई दे रही होगी, इसमें आपको ग्रेटर देन का साइन लगाना है। कैसे लगाओगे? जैसे फर्स्ट नंबर पर एट नंबर और थर्टीन नंबर है, तो बेटा इसमें हमें पहले आप, आपको चेक करना है कि कौन सा नंबर ग्रेटर नंबर है, देन उसी के सामने हमें ग्रेटर देन का साइन लगाना है। तो बच्चों चेक कीजिए इन दोनों में से कौन सा नंबर ग्रेटर नंबर है, थर्टीन नंबर। तो बेटा thirteen greater than eight, thirteen ज़्यादा है एट से, थर्टीन बड़ा है एट से। तो बच्चों ग्रेटर देन का साइन कहाँ लगेगा? थर्टीन नंबर की तरफ। इसका माउथ कहाँ पर ओपन होगा? थर्टीन नंबर की तरफ। Okay, next number is ten और सेवनटीन नंबर। तो बच्चों कौन सा नंबर ग्रेटर नंबर है इनमें? सेवनटीन नंबर। तो बच्चों सेवनटीन ग्रेटर देन टेन, तो बेटा ग्रेटर देन का साइन किधर लगेगा? सेवनटीन नंबर की तरफ। इसका मुंह कहाँ पर ओपन होगा? सेवनटीन नंबर की तरफ। Okay, next number is sixteen and twelve. तो बेटा बताओ ग्रेटर देन का साइन कहाँ लगेगा? सिक्सटीन नंबर की तरफ। इसका माउथ कहाँ पर ओपन होगा? सिक्सटीन नंबर की तरफ। क्यों? क्योंकि बेटा sixteen greater than twelve, sixteen number है वो ट्वेल्व नंबर से ज़्यादा है, सिक्सटीन नंबर ट्वेल्व नंबर से बड़ा है। तो बच्चों sixteen greater than twelve. Okay, तो बेटा इसमें पहले आपको ग्रेटर नंबर चेक करना है, देन उसी के सामने हमें ग्रेटर देन का साइन लगाना है। ठीक है, तो बच्चों बाकी सबकी भी आपको सेम ऐसे ही प्रैक्टिस करनी है और इस वर्कशीट को कंप्लीट करना है। ओके, तो बच्चों मिलते हैं कल। Till then thank you and bye bye kids.